ओम शांति। आज 29 दिसंबर 2020 के साकार परमात्मा महावाक्य है। आज की मुरली में बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, संगम युग पर तुम ब्राह्मण संप्रदाय बने हो। तुम्हें अब मृत्युलोक के मनुष्य से अमरलोक का देवता बनना है। इस मृत्युलोक में आयु की कोई भी गारंटी नहीं है ना, कभी भी किसी की मृत्यु अकाल मृत्यु आ जाती है। परंतु अमरलोक में पर जब हम सतयुग की बात करते हैं तो वहाँ तो गारंटीड आयु है, एवरेज डेढ़ सौ साल की आयु होती है ना। बाबा प्रश्न पूछते हैं, तुम बच्चे किस नॉलेज को समझने के कारण बेहद का संन्यास करते हो? बाबा उत्तर देते हैं, तुम्हें ड्रामा की यथार्थ नॉलेज है। तुम जानते हो ड्रामानुसार अब इस सारे मृत्युलोक को भस्मीभूत होना है। अभी यह दुनिया वर्थ not a penny बन गई है, हमें वर्थ पाउंड बनना है। इसमें जो कुछ होता है वह फिर हूबहू कल्प के बाद रिपीट होगा। इसलिए तुमने इस सारी दुनिया से बेहद का संन्यास किया है। अब कहते हैं कि ये जो भी कुछ हो रहा है ड्रामा में, या जो ड्रामा की हमें नॉलेज मिली है, ये सब अभी क्लियर हुआ है कि यहाँ पे जो कुछ भी है पुरानी दुनिया में, हम्म, अमूल्य, जो सतयुग में था वो अमूल्य था, ये मूल्यहीन है यहाँ, है ना, वर्थ not a penny है यहाँ का। और सतयुग का जो है वो वर्थ पाउंड है। और हम भी ऐसे ही है, अभी मनुष्य आत्माएं कैसी हो चुकी है, वर्थ not a penny, और सतयुग में होंगी वर्थ पाउंड। और ये ड्रामा हूबहू कल्प पहले मुआफिक रिपीट होता है। गीत है, आने वाली कल की तुम तकदीर हो। ओम शांति। बच्चों ने गीत की लाइन सुनी, आने वाला है अमरलोक, यह है मृत्युलोक। अमरलोक और मृत्युलोक का यह है पुरुषोत्तम संगम युग। अब बाप पढ़ाते हैं संगम पर, आत्माओं को पढ़ाते हैं, इसलिए बच्चों को कहते हैं आत्म अभिमानी हो बैठो। यह निश्चय करना है, हमको बेहद का बाप पढ़ाते हैं। हमारी एम ऑब्जेक्ट यह है, लक्ष्मी नारायण या मृत्युलोक के मनुष्य से अमरलोक का देवता बनना।
ऐसी पढ़ाई तो कभी कानों से नहीं सुनी, न किसको कहते हुए देखा जो कहे बच्चों तुम आत्मा अभिमानी हो बैठो। हम्म, कोई भी पढ़ाई में कोई टीचर हो या गुरु हो ऐसे नहीं कहता किसी को कि बच्चे आत्मा अभिमानी हो बैठो। यह निश्चय करो कि बेहद का बाप हमको पढ़ाते हैं, क्योंकि ये निश्चय जब तक नहीं होगा तब तक हम आत्मनिश्चय नहीं बनेंगे, और आत्मनिश्चय नहीं बनेंगे तो परमात्मा बाप को याद नहीं करेंगे, तो कमाई नहीं हो पाएगी ना। तो कौन सा बाप, हम्म, कौन सा बाप कहते हैं ये? बेहद का बाप निराकार शिव। अभी तुम समझते हो हम पुरुषोत्तम संगम युग पर है। हम्म, समझ रहे हैं ना अभी कि हम पुरुषोत्तम संगम युग पर है। अभी तुम ब्राह्मण संप्रदाय बने हो, फिर तुमको देवता बनना है। पहले शूद्र संप्रदाय के थे, बाप आकर पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि बनाते हैं। पहले सतोप्रधान पारस बुद्धि थे, अब फिर बनते हैं। ऐसे नहीं कहना चाहिए कि सतयुग के मालिक थे। सतयुग में विश्व के मालिक थे, फिर चौरासी जन्म ले सीढ़ी उतरते उतरते सतो प्रधान से सतो रजो तमो में आए हैं। पहले तमो प्रधान, हम्म, पहले अभी तो हम तमो प्रधान थे, फिर पहले जन्म में अर्थात सतयुग में सतो प्रधान होते हैं। तो पहले सतो प्रधान थे तो पारस बुद्धि थे, फिर आत्मा में खाद पड़ती है। खाद माना विकारों रूपी कट चढ़ते जाती है। मनुष्य समझते नहीं। बाप कहते हैं तुम कुछ नहीं जानते थे, ब्लाइंड फेथ था, सिवाय जानने के किसकी पूजा करना व याद करना उसको ब्लाइंड फेथ कहा जाता है। और अपने श्रेष्ठ कर्म, श्रेष्ठ कर्म को भी भूल जाने से वह कर्म भ्रष्ट धर्म भ्रष्ट बन पड़ते हैं। भारतवासी इस समय दैवी धर्म से भी भ्रष्ट है। बाप समझाते हैं वास्तव में तुम हो प्रवृत्ति मार्ग वाले। वही देवताएं जब अपवित्र बनते हैं तब देवी देवता कह नहीं सकते, इसलिए नाम बदल हिंदू धर्म रख दिया है। यह भी होता है ड्रामा प्लान अनुसार। सभी एक बाप को ही पुकारते हैं, हे पतित पावन आओ। वह एक ही गॉड फादर है जो जन्म मरण रहित है।
ऐसे नहीं कि नाम रूप से न्यारी कोई चीज़ है। आत्मा का व परमात्मा का रूप बहुत सूक्ष्म है, जिसको स्टार व बिंदु कहते हैं। शिव की पूजा करते हैं, शरीर तो है नहीं। अब आत्मा बिंदी की पूजा हो न सके, इसलिए उनको बड़ा बनाते हैं। पूजा के लिए समझते हैं शिव की पूजा करते हैं, परंतु उनका रूप क्या है वह नहीं जानते। यह सब बातें बाप इस समय ही आकर समझाते हैं। बाप कहते हैं तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो। चौरासी लाख योनियों का तो एक गपोड़ा लगा दिया है। चौरासी लाख तो नहीं होती ना, चौरासी होती है। अब बाप तुम बच्चों को बैठ समझाते हैं, अभी तुम ब्राह्मण बने हो, फिर देवता बनना है। कलयुगी मनुष्य है शूद्र, तुम ब्राह्मणों की एम ऑब्जेक्ट है मनुष्य से देवता बनने की। यह मृत्यु लोक पतित दुनिया है। नई दुनिया वह थी, सतयुग नई दुनिया थी, जहाँ यह देवी देवताएं राज्य करते थे। एक ही इनका राज्य था। यह सारे विश्व के मालिक थे। अभी तो तमो प्रधान दुनिया है, अनेक धर्म हैं। यह देवी देवता धर्म प्रायलोप हो गया है। देवी देवताओं का राज्य कब था, कितना समय चला, यह वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी कोई नहीं जानते। बाप ही आकर तुमको समझाते हैं। यह है गॉड फादरली वर्ल्ड यूनिवर्सिटी, जिसकी एम ऑब्जेक्ट है अमरलोक का देवता बनाना। समझा? ये कौन सी यूनिवर्सिटी है? बाबा ने कहा गॉड फादरली वर्ल्ड यूनिवर्सिटी। और यूनिवर्सिटी में एम ऑब्जेक्ट न हो ऐसा तो हो नहीं सकता ना। तो यहाँ का भी एम ऑब्जेक्ट है अमरलोक का देवता बनाना। इनको अमर कथा भी कहा जाता है। शिव बाबा ऐसी कथा सुनाते हैं जिससे हम जन्म जन्म अकाली मृत्यु से बच जाते हैं ना, तो अमर कथा कहा जाता है। तुम इस नॉलेज से देवता बन काल पर जीत पाते हो। वहाँ कभी काल नहीं खाता, मरने का वहाँ नाम ही नहीं है ना, मरना ये शब्द ही नहीं है। समझते हैं हम राम राज्य स्थापन कर रहे हैं। बेहद के बाप का भी प्लान है राम राज्य बनाने का। वह तो सब है मनुष्य, मनुष्य तो राम राज्य स्थापन कर न सके। राम राज्य कहा ही जाता है सतयुग को।
in बातों को कोई जानते नहीं। मनुष्य कितनी भक्ति करते हैं, जिस्मानी यात्राएं करते हैं। दिन अर्थात सतयुग त्रेता में in देवताओं का राज्य था। फिर रात में भक्ति मार्ग शुरू होता है। सतयुग में भक्ति नहीं होती है। ज्ञान, भक्ति, वैराग्य यह बाप समझाते हैं। वैराग्य दो प्रकार का है। एक है हठयोगी निवृत्ति मार्ग वालों का, वह घर बार छोड़ जंगल में जाते हैं। अब तुमको तो बेहद का संन्यास करना है, सारे मृत्युलोक का। बाप कहते हैं, हम्म, यह सारी दुनिया भस्मीभूत होने वाली है। ड्रामा को बहुत अच्छी रीति समझना है। जो मिसल टिक टिक होती रहती है, जो कुछ होता है फिर कल्प पाँच हजार वर्ष बाद हूबहू रिपीट होगा। इसको बहुत अच्छी रीति समझकर बेहद का संन्यास करना है। यहाँ हद की तो बात नहीं है ना, बेहद की बात है। समझो कोई विलायत जाते हैं, कहेंगे वहाँ हम यह नॉलेज पढ़ सकते हैं? बाप कहते हैं हाँ, कहाँ भी बैठ तुम पढ़ सकते हो। इसमें पहले सात रोज़ का कोर्स लेना पड़ता है। बहुत सहज है। आत्मा को सिर्फ यह समझना होता है, हम सतोप्रधान विश्व के मालिक थे, तब सतोप्रधान थे, अब तमोप्रधान बन गए हैं। चौरासी जन्मों में बिल्कुल ही वर्थ not a penny बन पड़े हैं। अब फिर हम वर्थ पाउंड कैसे बने? अब कलयुग है, फिर सतयुग होना है। बाप कितना सिंपल समझाते हैं। सात दिन का कोर्स समझना है। कैसे हम सतोप्रधान से तजो तमो प्रधान बने हैं। काम चिता पर बैठ तमो प्रधान बने हैं। अब फिर ज्ञान चिता पर बैठ सतो प्रधान बनना है। वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी रिपीट होती है, चक्र फिरता रहता है ना। अभी है संगम युग, फिर सतयुग होगा। अभी हम कलयुगी विना विशेष बने हैं। हम्म? कलयुगी विशेष बनते हैं तब तो बाबा को आना पड़ता है ना सतगति करने के लिए। सो फिर सतयुगी वाइसलेस कैसे बने, उसके लिए बाप रास्ता बताते हैं। पुकारते भी है, हमारे में कोई गुण नहीं है, अब हमको ऐसा गुणवान बनाओ।
जो कल्प पहले बने थे उन्हों को ही फिर बनाना है और बनना है। बाप समझाते हैं, पहले पहले तो अपने को आत्मा समझो। आत्मा ही एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है। ये बात तो पक्की है ना कि आत्मा ही पुराना शरीर छोड़ती है फिर दूसरा लेती है। अभी तुमको देही अभिमानी बनना है। शरीर में रहते हुए शरीर से अलग मैं आत्मा हूँ, इस अभिमान अर्थात देही अभिमानी स्थिति में रहना है। अभी ही तुम्हें देही अभिमानी बनने की शिक्षा मिलती है। ऐसे नहीं तुम सदैव देही अभिमानी रहेंगे, नहीं। सतयुग में तो नाम शरीर के रहते हैं। लक्ष्मी नारायण के नाम पर ही सारी कारोबार चलती है। अभी यह है संगम युग, जबकि बाप समझाते हैं तुम अशरीरी आए थे, फिर अशरीरी बन वापस जाना है। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो। यह है रूहानी यात्रा। आत्मा अपने रूहानी बाप को याद करती है। बाप को याद करने से ही पाप भस्म हो जाएंगे। इनको योग अग्नि कहा जाता है। यदि तुम याद की यात्रा में कहीं पर भी बैठते हैं, हम जहाँ पे भी हो याद की यात्रा में बैठे अर्थात योग अग्नि में है। सात रोज़ में समझाना होता है। सेवन डेज में बेसिक कोर्स तो हो जाता है ना, तो पता चल जाता है योग कैसे करना है, उसकी विधि क्या है, उससे सिद्धि क्या होनी है, सब समझ में आ जाता है ना सात दिन के कोर्स में। तो यह सृष्टि चक्र कैसे फिरता है, कैसे हम सीढ़ी उतरते हैं। अब फिर इस एक के ही जन्म में चढ़ती कला होती है। विलायत में बच्चे रहते हैं, वहाँ भी मुरली जाती है। यह स्कूल है ना। वास्तव में शंकर को भी देवता कहा जाता है। अभी तुम पुरुषार्थ कर फिर सो देवता बनते हो। प्रजापिता ब्रह्मा भी ज़रूर यहाँ होगा ना। प्रजापिता तो मनुष्य है ना। प्रजा ज़रूर यहाँ ही रची जाती है। बाबा ही आकर यहाँ पर प्रजा रचते हैं। हम सो का अर्थ बाप ने बहुत सहज रीति समझाया है। भक्ति मार्ग में तो कह देते हैं हम आत्मा सो परमात्मा, इसलिए परमात्मा को सर्वव्यापी कह देते।
बाप कहते हैं सब में व्यापक है आत्मा, मैं कैसे व्यापक होऊंगा? तुम मुझे बुलाते ही हो, हे पतित पावन आओ, हमको पावन बनाओ। निराकार आत्माएं सब आकर अपना अपना रथ लेती है। हर एक अकाल मूर्त आत्मा का तख्त है यह। हम्म, मस्तक के बीच भ्रुकुटी के मध्य में जो तख्त है ये आत्मा का तख्त है ना। तख्त कहो अथवा हम्म, ये रथ कहो। बाप को तो रथ है नहीं, वह निराकार ही गाया जाता है। न सूक्ष्म शरीर है न स्थूल शरीर है। निराकार खुद रथ में जब बैठे तब तो बोल सके। रथ बिगर पतितों को पावन कैसे बनाएंगे? बाप कहते हैं मैं निराकार आकर इनका लोन लेता हूँ, इनका ब्रह्मा बाबा के शरीर का टेम्परेरी लोन लिया है। इनको भाग्यशाली रथ कहा जाता है। बाप ही सृष्टि के आदि मध्य अंत का राज बताए तुम बच्चों को त्रिकालदर्शी बनाते हैं। रचयिता रचना का राज बाप ने तुमको बताया है। अब तुम्हारे सिवाय और कोई समझा न सके। तुम ही इस ज्ञान से फिर यह इतना ऊंच पद पाते हो। यह ज्ञान सिर्फ अभी ही तुम ब्राह्मणों को मिलता है। हाँ, देखो बाबा कितना ऊंचा चढ़ाता है हमें कि ज्ञान इस समय सिर्फ किसको मिलता है? तुम ब्राह्मणों को मिलता है। फिर वो भी सारे कल्प में तुम्हें मिलता है, फिर सारा कल्प किसी को नहीं। बाप संगम पर ही आकर यह ज्ञान देते हैं। सदगति देने वाला एक बाप ही है। मनुष्य मनुष्य को सदगति दे न सके। वह सब गुरु है भक्ति मार्ग के। सदगुरु एक ही है, उनको कहा जाता है वाह सदगुरु वाह। इनको पाठशाला भी कहा जाता है। एम ऑब्जेक्ट नर से नारायण बनने की है। वह सब है भक्ति मार्ग की कथाएं। गीता में भी कोई प्राप्ति नहीं होती। बाप कहते हैं मैं तुम बच्चों को सम्मुख आकर पढ़ाता हूँ, जिससे तुम यह पद पाते हो। इसमें मुख्य है पवित्र बनने की बात। बाप की याद में रहना है। इसी में ही माया विघ्न डालती है। तुम बाप को याद करते हो अपना वर्षा पाने लिए। समझा? हम बाबा को क्यों याद करते हैं? खुद का ही वर्षा पाने के लिए याद करते हैं। यह नॉलेज सब बच्चों के पास जाती है।
कभी भी मुरली मिस न हो। अंडरलाइन करें इस बात को। बाबा कहते हैं कभी भी मुरली मिस न हो। सोचो अब जिस दिन भी अगर गलती से भी मुरली अभी तक मिस हो गई होगी ना, तुरंत बाबा को लिख दो और हल्के हो जाओ। तो ये याद आए कि कभी भी हमारी मुरली मिस न हो, तभी तो हमारा पुरुषार्थ श्रेष्ठ श्रेष्ठ हो पाएगा ना। तो बाबा कहते हैं मुरली मिस हुई गोया एब्सेंट पड़ जाती है। मुरली से कहाँ भी बैठे रिफ्रेश होते रहेंगे। श्रीमत पर चलना पड़े। बाहर में जाते हैं तो बाप समझाते हैं पवित्र ज़रूर बनना है, वैष्णव होकर रहना है। वैष्णव भी वैष्णव भी दो प्रकार के होते हैं। वैष्णव वल्लभाचारी भी होते हैं, परंतु विकार में जाते हैं, पवित्र तो है नहीं। तुम पवित्र बन विष्णुवंशी बनते हो। वहाँ तुम वैष्णव रहेंगे। सतयुग में हम वैष्णव रहेंगे, विकार में नहीं जाएंगे। वह है अमरलोक, यह है मृत्युलोक। यहाँ विकार में जाते हैं। अभी तुम विष्णुपुरी में जाते हो, वहाँ विकार होता नहीं। वह है वाइसलेस वर्ल्ड। योग बल से तुम विश्व की बादशाही लेते हो, फिर उस निर्विकारी दुनिया में जाते हो। वह दोनों आपस में लड़ते हैं, माखन बीच में तुमको मिलता है। तुम अपनी राजधानी स्थापन कर रहे हो। सभी को यही पैगाम देना है। छोटे बच्चों का भी हक है, ऐसे नहीं कि छोटे हैं तो ज्ञान न देवे। वो कहते हैं शिव बाबा के बच्चे हैं ना, तो सबका हक है। सबको कहना है अपने को आत्मा समझो। माँ बाप में ज्ञान होगा तो बच्चों को भी सिखाएंगे। शिव बाबा को याद करो, सिवाय शिव बाबा के दूसरा न कोई। हम्म, पक्का है ये कि और भी कोई मनुष्य को, देहधारी को अपना साथी सहारा बनाकर रखा है। हम्म, ये पक्का हो कि सिवाय शिव बाबा के दूसरा न कोई मेरा। एक की याद से ही तमो प्रधान से सतो प्रधान बन जाएंगे। इसमें पढ़ाई बहुत अच्छी चाहिए। विलायत में रहते भी तुम पढ़ सकते हो। इसमें किताब आदि कुछ भी नहीं चाहिए, कहाँ भी बैठे तुम पढ़ सकते हो, बुद्धि से याद कर सकते हो।
यह पढ़ाई इतनी सहज है। योग अथवा याद से बल मिलता है, समझा? योग बल क्यों कहते हैं? क्योंकि योग द्वारा बल प्राप्त होता है आत्मा को। तुम अभी विश्व का मालिक बन रहे हो। बाप राजयोग सिखाकर पावन बनाते हैं। वह है हठ योग, यह है राजयोग। इसमें परहेज बहुत अच्छी रीति चाहिए। in लक्ष्मी नारायण जैसा सर्वगुण संपन्न बनना है। खान पान की भी परहेज चाहिए। और दूसरी बात, बाप को याद करना है तो जन्म जन्मांतर के पाप कट जाएंगे। इसको कहा जाता है सहज राजयोग। राजाई प्राप्त करने के लिए अगर राजाई न ली तो गरीब बन जाएंगे। श्रीमत पर पूरा चलने से श्रेष्ठ बनेंगे। भ्रष्ट से श्रेष्ठ बनना है, उसके लिए बाप को याद करना है। कल्प पहले भी तुमने ही यह ज्ञान लिया था, जो फिर अब लेते हो। सतयुग में और कोई राज्य नहीं था, उसको कहा जाता है सुखधाम। अभी यह है दुखधाम। और जहाँ से हम आत्माएं आई है वह है शांति धाम। शिव बाबा को वंडर लगता है, दुनिया में मनुष्य क्या क्या करते हैं। बच्चे कम पैदा हो उसके लिए भी कितना माथा मारते रहते हैं। समझते नहीं यह तो बाप का ही काम है। हम्म, बाप आकर ही हाँ इस विश्व को हाँ, उद्धार की ओर लेके जा सकते हैं। बाप झट एक धर्म की स्थापना कर बाकी सब अनेक धर्मों का विनाश करा देते हैं एक धक से। वो लोग कितनी दवाइयाँ आदि निकालते हैं पैदाइश कम करने के लिए। बाप के पास तो एक ही दवाई है, एक धर्म, अर्थात हाँ अनादि जो अविनाशी जो है आत्मिक धर्म अभी शांति का धर्म स्थापन कर रहे हैं। एक धर्म की स्थापना होनी है। फिर आदि में भी सतयुग में भी तो एक ही धर्म होता है। वह समय आएगा सब कहेंगे यह तो पवित्र बन रहे हैं, फिर दवाई आदि की भी क्या दरकार है। तुमको बाबा ने ऐसी दवाई दी है मन मना भव की, जिससे तुम 21 जन्मों के लिए पवित्र बन जाते हो। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। वाह बाबा वाह, शुक्रिया बाबा शुक्रिया।
धारणा के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट, पवित्र बनकर पक्का वैष्णव बनना है। खान पान की भी पूरी परहेज करनी है। श्रेष्ठ बनने के लिए श्रीमत पर ज़रूर चलना है। दूसरी पॉइंट है, मुरली से स्वयं को रिफ्रेश करना है। कहाँ भी रहते सतो प्रधान बनने का पुरुषार्थ करना है। मुरली एक दिन भी मिस नहीं करनी है। आज का मीठा वरदान है, जुदाई को सदा काल के लिए विदाई देने वाले स्नेही स्वरूप भव। विश्लेषण है, जो स्नेही को पसंद है वही स्नेह करने वाले को पसंद हो। यही स्नेह का स्वरूप है। चलना, खाना, पीना, रहना स्नेही के दिल पसंद हो। इसलिए जो भी संकल्प व कर्म करते तो पहले सोचो कि यह स्नेही बाप के दिल पसंद है। ऐसे सच्चे स्नेही बनो तो निरंतर योगी, सहज योगी बन जाएंगे। यदि स्नेही स्वरूप की को समान स्वरूप में परिवर्तन कर दो तो अमर भव का वरदान मिल जाएगा और जुदाई को सदाकाल के लिए विदाई मिल जाएगी। अच्छा, आज का स्लोगन है, स्वभाव इजी और पुरुषार्थ अटेंशन वाला बनाओ। हम्म? स्वभाव इजी अर्थात सभी में मिक्स भी हो जाए और मोल्ड भी हो जाए, तो स्वभाव इजी और पुरुषार्थ अटेंशन वाला बनाओ। अच्छा, कम बोलो, धीरे बोलो, मीठा बोलो, सत्य बोलो, सोच समझ कर बोलो। निमित्त भाव, निर्माण भाव, निर्मल वाणी। ओम शांति।